मध्यकालीन भारत हम लोग पढ़ रहे थे UPSC हिंदी के स्टडी प्लेटफॉर्म में आप सब, आपका स्वागत है। और विजयनगर साम्राज्य हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन विजयनगर साम्राज्य में एक जो इनिशियल पॉइंट है वो जानना जरूरी है कि इसकी स्थापना जो हरिहर और बुक्का कर रहे हैं ये वास्तव में आए कहाँ से हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जब काम्पली को विजित किया तब हरिहर और बुक्का को बंदी बना लिया। काम्पली एक स्थान है जहाँ से हरिहर और बुक्का को बंदी बनाया गया, किसके द्वारा? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। और जो हरिहर और बुक्का हैं उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए इस्लाम स्वीकार कर लिया। बाद में इन्हें सेनापति के रूप में दक्षिण में भेजने का निश्चय किसने किया? तो तुगलक ने ही किया। और हरिहर और बुक्का फिर तुगलक सेना के साथ काम्पिली आए और उन्होंने काम्पिली विद्रोह का दमन किया। अंत में एक संत जिनका नाम है विद्यारण्य, उनके प्रभाव में आकर के हिंदू बन जाते हैं। समझ में आया पूरा फंडा? यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक के काल से ही ये सारा कुछ उथल पुथल चल रहा है। और फिर से जब हरिहर और बुक्का नामक दो व्यक्ति लौट करके आते हैं काम्पिली दमन के टाइम में, तो यहीं एक संत के सानिध्य में आकर के फिर से जो है वो हिंदू बन जाते हैं और फिर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट था। अब आपको पहले अपने नोट्स से थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूँ, एक पेज का ही नोट्स है, इसमें पूरा विजयनगर जो है कवर कर दिया और examination में क्वेश्चन भी इसी पेज से आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए नोट्स आपके सामने आ चुका है, ठीक है। जितनी चीज़ें दिखाई दे रही हैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है, अभी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। तो ये है राज्य विजयनगर। विजयनगर जो है उसको जो संगम था उससे कंफ्यूज नहीं करना है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा छठवीं शताब्दी के आसपास में संगम हुए, तो उसमें टोटल जो आपके तीन संगम होते हैं वो महान कवि और उनकी रचनाओं को लेकर के एक गोष्ठी टाइप का है, वो चीज़ें अलग हैं, ठीक है। और यहाँ जो संगम है, संगम व्यक्ति हरिहर और बुक्का के पिताजी का नाम है, तो ये दोनों चीज़ें अलग हैं, ठीक है। तो अब विजयनगर साम्राज्य 1336 में हरिहर और बुक्का द्वारा स्थापित किया जाता है और वेंकट टू इसका लास्ट रूलर है। मतलब हरिहर और बुक्का से स्टार्ट हो रहा है और वेंकट टू तक ये टोटल चल रहा है। तुंगभद्रा नदी के तट पर इनकी राजधानी बनती है जिसका नाम है हम्पी, और वहाँ पर कल्याण मंडप में कल्याण मंडप रूपी स्ट्रक्चर जो है मंदिर का होता है, ठीक है। कितने वंश आए टोटल विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत? तो चार वंश हैं। संगम, संगम जो कि पिताजी का नाम है इन लोगों के, जो आपके हरिहर और बुक्का हैं, सुलुव या सालुव डायनेस्टी, फिर है आपका तुलुव और लास्ट है अराविडु, ठीक है। तो हरिहर और बुक्का किस वंश के हैं? तो संगम डायनेस्टी के हैं। और वहीं वेंकट टू किस डायनेस्टी का है? तो अराविडु डायनेस्टी का है। आगे की चीज़ें देखते हैं। शॉर्ट में बिल्कुल मैंने लिखा है कि जिस किस तरह से शॉर्ट नोट बनता है ये भी आप लोग साथ में देखते जा रहे हो, ठीक है। जिन लोगों को पूरा लेक्चर नहीं करना है वो लोग स्टार्टिंग का ही पाँच मिनट में पूरा लेक्चर कवर कर लेंगे।
तो संगम के बारे में क्या कह रहा है, हरिहर और बुक्का 1336 में इसकी स्थापना कर रहे हैं। विद्यारण्य इनके गुरु हैं जो कि मार्गदर्शन दे रहे हैं और उनके भाई हैं भाष्यकार सायण, ठीक है। तो दोनों लोग जो है इनको हिंदू बनने की प्रेरणा देते हैं और 1336 से 1485 में ये पुनः हिंदू बन जाते हैं, मतलब 1336 में ये पुनः हिंदू बनते हैं। और इन लोग का जो टोटल साम्राज्य है विजयनगर साम्राज्य, वो आपका 1485 तक चल रहा है, ठीक है। फिर अपने पिता के नाम पर रखा है, मैंने बता दिया था, मोहम्मद बिन तुगलक के समय काम्पिली को विजित करने ये लोग आए हुए थे, ठीक है। अब कुमार कंपन कौन है, कुमार कंपन का जिक्र आता है, इस पर प्रश्न भी आप लोगों को मिलेगा। तो कुमार कंपन बुक्का प्रथम का पुत्र है, उसकी पत्नी है गंगा देवी, जिसने मदुरा विजयम में पति के मदुरा जीतने का वर्णन किया है, ठीक है। तो ये भी प्रश्न पूछता है कि मदुरा विजयम किसकी कृति है, तो गंगा देवी की कृति है, जो कि पत्नी है आपके बुक्का के पुत्र की पत्नी है, ठीक है। तो याद रखना है कुमार कंपन की जो है पत्नी है गंगा देवी, जिसने मदुरा विजयम लिखा है, ठीक है। फिर आते हैं हरिहर दो। हरिहर दो बुक्का के ही पुत्र हैं, ठीक है। ऐसे समझिए, हरिहर दो कौन है, वो बुक्का के पुत्र हैं, ठीक है। तो बुक्का के पुत्र हैं जो कि महाराजा धीराज की पदवी लेते हैं, कनारा, मैसूर, तिरुचिरापल्ली को जीतते हैं। उसके अलावा बहमनियों से बेलगांव और गोवा को छीनते हैं। विरूपाक्ष शिव के उपासक हैं ये, और श्रीलंका से राजस्व प्राप्त करते हैं। और इस वंश का अंतिम शासक है प्रौढ़ देवराय, ठीक है। तो चीज़ें समझ में आई। मैंने बताया कि हरिहर और बुक्का 1336 में स्टेब्लिश करते हैं संगम डायनेस्टी। संगम डायनेस्टी में कुछ राजा हैं और एक आध और महत्वपूर्ण नाम है, जिसमें से राजाओं में से आप किसका नाम याद रखेंगे, तो कुमार कंपन का याद रखेंगे, जो कि बुक्का प्रथम का पुत्र है। उसकी पत्नी है गंगा देवी, जो कि लिखती है मदुरा विजयम, यानी कि उसके पति कुमार कंपन ने जब मदुरा पर विजय किया तो उसने एक ऐसा रचना की, ठीक है। फिर आते हैं हरिहर दो, जो कि बुक्का के पुत्र हैं, महाराजा धीराज की पदवी लेते हैं, कनारा, मैसूर, तिरुचिरापल्ली को जीतते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ बहमनियों से बेलगांव और गोवा को छीन लेते हैं। ये विरूपाक्ष शिव के उपासक थे, कौन, तो हरिहर द्वितीय, और श्रीलंका से राजस्व प्राप्त करते हैं। इसके अलावा जो संगम वंश है उसका अंतिम शासक होता है प्रौढ़ देवराय, ठीक है। अगला आता है सुलुव या सालुव डायनेस्टी, जो कि 1485 से 1505 तक चलता है। नरसिंह सालुव जो है इसके मुख्य या कह सकते हो प्रतापी राजा है, ठीक है। इनके बारे में बहुत बातें नहीं हैं। सीधे आता है तुलुव डायनेस्टी 1505 से 1570 ईस्वी, ठीक है। वीर नरसिंह ने इम्माडी नरसिंह को पराजित करके तुलुव वंश की स्थापना की। तो वीर नरसिंह जो है वो इम्मादी नरसिंह को पराजित कर रहे हैं और तुलुव वंश की स्थापना कर रहे हैं। इसका मतलब जो सुलुव वंश है या सालुव वंश है उसके जो अंतिम शासक हैं उनका नाम है इम्मादी नरसिंह, ठीक है।
अब जो है स्थापना हो जाती है जब तुलुव वंश की, तो प्रतापी राजा आता है कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय गोलकुंडा का युद्ध करता है कुली कुतुब शाह के साथ, और के डी आर मतलब होता है कृष्णदेव राय। इन दोनों लोग के बीच में जो युद्ध हो रहा है। कृष्णदेव राय के जो दरबार रहता है उसमें अष्ट दिग्गज कवि बैठते हैं। पेड्डाना प्रमुख जो उसमें रहता है वह स्वरोचित संभव और मनुचरित लिखता है। इनके युग को यानी कि कृष्णदेव राय के युग को क्लासिकल युग की संज्ञा दी जाती है। इन्होंने आंध्र भोज की उपाधि ली है, अमुक्त माल्याद की रचना की है और नागलपुर नामक नगर बसाया है अपनी मम्मी के याद में, यानी कि कृष्णदेव राय जी अपनी माता के याद में नागलपुर नामक नगर बसाते हैं। ये आंध्र भोज की उपाधि लेते हैं, मैंने एक बार और जिक्र कर दिया है। तेलुगु का स्वर्ण काल किसके काल को कहा जाता है, तो वो भी कहा जाता है कृष्णदेव राय के काल को। हजारा मंदिर का निर्माण ये कराते हैं, गजबेटकर कहलाते हैं, गजबेटकर की भी उपाधि इनको मिलती है। पुर्तगाली आते हैं भटकल पोर्ट पर, ठीक है, ये भी इन्हीं के समय में हो रहा है। फिर विजय विट्ठल मंदिर जो हम्पी का है, छप्पन तक्षित स्तंभों का यानी कि संगीत में निर्मित होता है, वो भी कृष्णदेव राय के समय में ही निर्मित हो रहा है। इनकी कुछ रचनाएं हैं के डी आर की, कौन कौन सी किताबें हैं, तो जाम्बवती कल्याणम, मदलसा चरित और सत्यावधु परिणय, ठीक है ना। तो ये कुछ जो है इनकी किताबें हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ चीज़ें और हैं कि डोमिंगो पायस जो आता है वो हम्पी की तुलना रोम से करता है और क्रॉनिकल्स ऑफ विजयनगर में बात करता है कि एक वृहद टैंक भी स्थित था, शायद वो पानी के लिए रहा होगा, ठीक है। तो ये भी पॉइंट याद रखेंगे डोमिंगो पायस का। मुझे पता है कि बहुत सारा डेटा एक साथ आप लोगों को दे दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि कुछ यात्री इनके समय में आते हैं, तो ये चीज़ें बहुत याद रखनी है क्योंकि सबसे ज़्यादा यही पूछता है। तो पहला यात्री है यहाँ पर अब्दुल रज्जाक, ठीक है। पहला यात्री है अब्दुल रज्जाक, किसके समय में आया, तो देवराय टू के समय में आता है। ये श्रीनाथ जो तेलुगु कवि हैं वो भी देवराय टू के समय में ही हैं और उन्होंने श्रृंगार नैषधम नामक पुस्तक भी लिखी है, ठीक है। तो तीन पॉइंट अब्दुल रज्जाक, देवराय टू, श्रीनाथ तेलुगु कवि और श्रृंगार नैषधक नैषधम पुस्तक के बारे में मैंने आपको बता दिया। निकोलो कॉन्टी, डायरेक्टली प्रश्न आता है कि निकोलो कॉन्टी किसके समय में आया, तो ये विजयनगर में आया था, इटली का यात्री था। विशाल संख्या में दास हैं इसने बताया, जो कि कर्ज नहीं चुका देने के कारण दास बने हैं। यानी कि उसने बताया डोमिंगो निकोलो कॉन्टी ने कि विजयनगर में ज़्यादा दास हैं और वो दास कैसे बने, तो अगर उन्होंने कुछ उधार लिए पैसे और वो नहीं चुका पाए तो उनको दास बना दिया गया। फिर एक प्रश्न पूछता है कि तेलुगु के त्रिरत्नों का क्या नाम है, तो उनका नाम है नन्नय, टिक्कन और येरेरन। हालांकि वो अलग अलग सदी में आए हैं, ग्यारहवीं सदी में नन्नय, बारहवीं में टिक्कन, इसी तरह से येरेरन आए हैं, लेकिन तेलुगु त्रिरत्न की संज्ञा इन्हीं लोगों को दी जाती है। फिर एक प्रश्न पूछता है राक्षसी तंगड़ी या तल्ली कोटा का युद्ध, तो पंद्रह सौ पैंसठ में मैंने शायद एक जिक्र कर दिया था, लेकिन अभी ये क्लियर कर रहा हूँ कि राक्षसी तंगड़ी या तल्ली कोटा दोनों एक ही नाम है। इसको राक्षसी तंगड़ी भी कहते हैं। तो बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर के बीच में हुआ है, ठीक है। और राक्षसी तंगड़ी कहता कौन है, तो वो कहते हैं फरिश्ता, ठीक है। और इस समय जबकि तल्लीकोटा का युद्ध हो रहा है तो शासक कौन था, तो सदाशिव राय शासक था। इस बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर, ठीक है ना। तो आप इसको गब से याद रख सकते हो, ठीक है ना, जी ए बी बी से याद रख सकते हो, ठीक है। वित्तीय व्यवस्था की बात की जाए तो जो भूमि राजस्व था वो अठावने विभाग के द्वारा जैसे लिया जाता था, एक बटा तीन से एक बटा छः तक लिया जाता था, ब्राह्मणों से एक बटा बीस लिया जाता था और मंदिर से एक बटा तीस जो है लिया जाता था। चीनी दूत बुक्कावन ने भेजा था, ठीक है। तो ये भी चीज़ याद रखनी है। तो चलिए फिर आगे आज नोट्स देखते हैं, जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो मैंने कवर अप यहाँ पर कर दी हैं। अब चलिए नोट्स के मदद से जो है आगे बढ़ा जाए। चलिए नोट्स, हम्म ओके। तो पहली चीज़ है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो व्यक्तियों ने की 1336 ईस्वी में, और उनके पिता संगम के नाम पर उनके जो वंश का नाम था उसका नाम रख दिया गया संगम वंश, ठीक है। हरिहर और बुक्का काम्पली राज्य में मंत्री थे और मोहम्मद बिन तुगलक जब काम्पली को विजित करता है तो हरिहर और बुक्का को बंदी बना लेता है और बंदी बनाने के बाद ये दोनों लोग इस्लाम स्वीकार कर लेते हैं। लेकिन जब पुनः तुगलक सेनापति के रूप में दक्षिण भेजता है इन लोगों को, हरिहर और बुक्का को, तो हरिहर और बुक्का तुगलक सेना के साथ काम्पिली आते हैं और यहाँ पर काम्पिली विद्रोह का दमन भी करते हैं। तो यहाँ तक तो सही चल रहा था सब कुछ तुगलक के अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन अंत में एक संत मिलते हैं जिनका नाम है विद्यारण्य। तो डायरेक्टली पूछता है कि इसके प्रभाव में आकर के वो फिर से हिंदू बने, तो विद्यारण्य के प्रभाव में आकर के फिर से हिंदू बन जाते हैं। विजयनगर को स्थापित करने के लिए हरिहर और बुक्का अपने गुरु विद्यारण्य से तथा वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार हैं सायण, उनसे जो है दीक्षा लेते हैं, ओके। फिर इन दोनों लोग से प्रेरित होकर के विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर देते हैं। इस साम्राज्य में टोटल चार वंश आता है। पहला है संगम, जो कि 1336 से 1385 ईस्वी तक चलता है। दूसरा है सालू, पचासी से पाँच, उन्नीस सौ, सॉरी, पंद्रह सौ पाँच, तुलुव पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ सत्तर, और लास्ट है अरावीडू, और अरावीडू जो है लगभग 300 वर्षों तक शासन करता है, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य की राजधानियां परिवर्तित होती रहती हैं। सबसे प्रथम राजधानी है अनेगोंडी, तो ये नाम याद रखेंगे कि प्रथम राजधानी इसकी होती है अनेगोंडी, फिर विजयनगर, फिर वेनुगोंडा और चंद्रगिरी। तो एक राजधानी इसमें से याद रख लीजिए आप लोग, अनेगोंडी जो है वो प्रथम राजधानी है। तेरह सौ बावन तिरपन में क्या होता है कि हरिहर एक जो है मदुरा विजय हेतु दो सेनाएं भेजता है, एक कुमार संवल के नेतृत्व में और दूसरा कुमार कंपन के नेतृत्व में। इसमें कुमार कंपन अडियार ने मदुरा को जीतकर उसे विजयनगर में शामिल कर लिया, ठीक है। तो कुमार कंपन अच्छा परफॉर्म करते हैं, वो मदुरा को जीतते हैं और विजयनगर में शामिल कर लेते हैं, ठीक है।
अब कुमार कंपन की पत्नी है जिनका नाम है गंगा देवी, अपने पति की विजय के उपलक्ष्य में एक ग्रंथ लिखती हैं जिसका नाम है मधुरा विजयम, और उसका सजीव वर्णन करती हैं। तो सजीव वर्णन करने का मतलब है कि वो युद्ध क्षेत्र में रही होंगी, अब जो भी पूरी बात है, लेकिन बस वो उसका सजीव वर्णन करती हैं। कुमार कंपन कौन था? तो बुक्का राय प्रथम का पुत्र था, ठीक है। इधर क्या होता है, तेरह सौ सतहत्तर में बुक्का की मृत्यु हो जाती है और हरिहर द्वितीय उनके जो पुत्र हैं वो सिंहासन पर बैठते हैं और महाराजा धीराज की उपाधि धारण करते हैं। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि जो मेरा नोट्स है वो इसी का निचोड़ था, ठीक है, एक ही पेज में सब कुछ कवर कर दिया गया था। कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीतते हैं और श्रीलंका के राजा से राज्य राजस्व भी वसूल करते हैं। हरिहर दो की सबसे बड़ी सफलता थी कि पश्चिम में बहमनी राज्य से बेलगांव और गोवा छीनना। तो बहमनी जो राज्य था उसके पश्चिम में जहाँ पर विजयनगर साम्राज्य था, ठीक है, तो उन उन लोगों से ये बेलगांव और गोवा को छीनते हैं। तो कुछ इस प्रकार आप देख सकते हो कि ये जो है विजयनगर एम्पायर है और उसी टाइम में बहमनी एम्पायर जो है पश्चिम साइड में इसके एक तरीके से पड़ रहा है, ठीक है, उत्तर पश्चिम कह सकते हो, तो उत्तर पश्चिम साइड में ये पड़ रहा है, ठीक है। तो अब चलते हैं हम लोग अपने टेक्स्ट की ओर फिर से। हरिहर द्वितीय, जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया कि शिव के विरूपाक्ष रूप का उपासक है। चंद्रगिरी के सामंत हैं नरसिंह सालू, उन्होंने संगम वंश के अंतिम शासक जिनका नाम है प्रौढ़ देवराय, इनको हरा करके या पदच्युत करके चौदह सौ पचासी में सिंहासन पर अधिकार कर लिया और एक नवीन राजवंश की स्थापना की जिसका नाम है सालुव वंश, कहीं कहीं सुलुव वंश भी लिखता है, ठीक है। तो वीर नरसिंह ने नरसिंह सालुव के पुत्र इम्माडी नरसिंह, जो कि सालुव वंश का अंतिम शासक था, उसको पदच्युत करके सिंहासन पर अधिकार किया और तुलुव वंश की स्थापना की। तो बस तुरंत जान जाइए कि वीर नरसिंह क्या किए, नरसिंह सालुव के जो पुत्र थे जिनका नाम इम्मादी नरसिंह था, उनको हरा देते हैं और तुरंत ही तुलुव वंश की स्थापना कर देते हैं। यानी कि इनके बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए बहुत शॉर्ट में यहाँ पर दे दिया है। पंद्रह सौ नौ में उनकी मृत्यु के बाद उनका जो अनुज रहता है, छोटा भाई कृष्णदेव राय, पंद्रह सौ नौ से उनतीस तक जो जिसने शासन किया वो सिंहासन सीन होता है। कृष्णदेव राय का उत्तराधिकारी उनका भाई अच्युत देव राय होता है और पंद्रह सौ उनतीस से बयालीस तक शासन करता है। विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछता है कि गोलकुंडा का युद्ध किसके किसके मध्य हुआ या कुली कुतुब शाह के अगेंस्ट में कौन था, तो राजा कृष्णदेव राय जी अगेंस्ट में थे, ये चीज़ याद रखनी है। जिसमें कुतुब शाही सेना पराजित होती है। कृष्णदेव राय का शासनकाल विजयनगर में साहित्य का क्लासिकी युग माना जाता है, यानी कि क्लासिकल एज ऑफ लिटरेचर माना जाता है, ठीक है। उनके दरबार में तेलुगु के आठ महान कवि एवं विद्वान रहते थे जिन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता था, इसीलिए शासनकाल को तेलुगु का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज की उपाधि ली थी। खुद ही वो कृष्णदेव राय स्वयं ही एक उत्कृष्ट लेखक और कवि भी थे। इनकी प्रमुख रचना है अमुक्त माल्याद। कई बार प्रश्न पूछा हुआ है कि अमुक्त माल्याद किसकी रचना है।
याद रखिएगा, बुक पर अगर क्वेश्चन पूछेगा तो यहाँ से एक प्रश्न आपका पूछ सकता है। तेलुगु भाषा के पांच महाकाव्य हैं, जिनमें से एक महाकाव्य है अमुक्त माल्याद। इन्होंने नागलपुर नामक नगर की स्थापना की। ये भी रिसेंटली किसी एग्जाम में पूछा हुआ था कि नागलपुर नामक नगर जो है उसकी स्थापना कौन किया, तो कृष्णदेव राय ने किया था। और इन्होंने हजारा और विट्ठल स्वामी नामक मंदिर का भी निर्माण कराया था। आगे चीज़ें देखें अगर तो हम लोग देखते हैं कि इनके समय में पुर्तगाली यात्री जिसका नाम है डोमिंगो पायस वो आता है और बाबर अपनी आत्मकथा में लिखता है कि कृष्णदेव राय भारत के सबसे शक्तिशाली शासक हैं। ठीक है, तो समकालिक अगर पूछा जाता है कि कृष्णदेव राय का समकालिक कौन था, तो याद रखना है कि बाबर, बाबर जो है वो कृष्णदेव राय का समकालिक, तो समकालिक जो है जैसा मैं बता रहा था कि कृष्णदेव राय के समय में बाबर है या बाबर के समय का समकालिक जो है कृष्णदेव राय। वहीं फारसी यात्री है, ये भी पूछता है, राजदूत है जो कि अब्दुल रज्जाक, संगम वंश के सबसे प्रतापी राजा, देवराय टू के शासनकाल में विजयनगर आता है। महाभारत के तेलुगु अनुवाद का कार्य ग्यारहवीं शताब्दी में नन्नय ने शुरू किया, तेरहवीं शताब्दी में टिक्कन द्वारा तथा फिर चौदहवीं शताब्दी में येर्रन द्वारा पूरा किया गया। तो नन्नय, टिक्कन और येर्रन ग्यारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं तक अलग अलग काल में महाभारत के तेलुगु अनुवादक रहे और इसी कारण इन लोगों को तेलुगु का त्रिरत्न भी कहा जाता है या कवि त्रय की संज्ञा दी जाती है। वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार हैं सायण, जिनसे प्रेरित होकर के विजयनगर की स्थापना हो रही है। वो विजयनगर राजाओं का उनको आश्रय मिलता है। जनवरी 1565 में तल्लीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध होता है, किसके किसके बीच में, तो गब के बीच में, जिसमें जी से हो जाएगा गोलकोंडा, ए से हो जाएगा अहमदनगर और बीजापुर और बीदर। ठीक है, तो गब सेनाओं के बीच में युद्ध हो रहा है तल्लीकोटा का, और विजयनगर को जो है सम्मिलित रूप से सेनाओं ने पराजित कर दिया। इस सेना में कौन नहीं था, तो बरार नहीं था, याद मत करिए, केवल गब याद करिए। बरार अगर ऑप्शन में देगा तो आप लोग खुद से हटा देना। तो अभी बता दे रहा हूं कि अब इसके बाद हम लोग ये नहीं पढ़ेंगे कि कौन नहीं था, केवल याद करेंगे गोलकुंडा, अहमदनगर, बीदर और बीजापुर। ठीक है, बरार को याद नहीं करेंगे। ठीक है, आगे देखिए, फरिश्ता कहता है कि यह तल्लीकोटा में लड़ा गया था, किंतु युद्ध वास्तविक क्षेत्र जो था युद्ध का वो राक्षसी एवं तंगड़ी नामक दो ग्रामों के बीच में स्थित था। इसी कारण इसको राक्षसी तंगड़ी का भी युद्ध कई बार देखने को मिलता है। तल्लीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर का जो शासक था उसका नाम था सदाशिवराय, जो कि 1542 से 70 तक शासक शासन किया, किंतु वास्तविक शक्ति उसके मंत्री के हाथों में थी जिसका नाम था राम राय। अराविडु वंश की स्थापना 1570 के लगभग तिरुमल ने सदाशिवराव को अब अपदस्थ करके पेनुकोंडा में की। तो अराविडु वंश जो कि लगभग 300 साल तक चला ऐसा कहा जाता है, 1570 में स्थापित होता है। तिरुमल करते हैं सदाशिवराव को पदच्युत करके हटा करके। इनका उत्तराधिकारी होता है रंग प्रथम। रंग प्रथम के बाद आते हैं वेंकट द्वितीय।
वो चंद्रगिरी को अपना मुख्यालय बनाते हैं और विजयनगर के महान शासकों की श्रृंखला में ये अंतिम शासक होते हैं जिनका नाम है वेंकट द्वितीय। इसके बाद भी छोटे मोटे रूलर आएंगे लेकिन उतने इन्फ्लुएंशियल या प्रभावी नहीं रहेंगे। अब वेंकट द्वितीय जो है वो वोडियार का समकालीन है जो कि राजा हैं। तो राजा वोडियार आगे चल करके 1612 में मैसूर राज्य की स्थापना भी करते हैं। अगर राजस्व की बात की जाए तो विजयनगर साम्राज्य में देखा है हमने कि राजस्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण था, जिसका स्रोत भूमि कर था। तो भूमि कर से ही सर्वाधिक राजस्व प्राप्त होता था। पहले भूमि का भली बात सर्वेक्षण किया जाता था और राजस्व की दर जो थी वो उपज के एक बटा तीन अंश से लेकर के एक बटा छः अंश तक जो है टोटल रहती थी। इसका निर्धारण भूमि की श्रेणी की कैसी भूमि है और फसल की उत्कृष्टता के आधार पर भी किया जाता था, यानी कि ठीक ठाक न्यायपूर्वक कर लिया जा रहा है। शिष्ट, जिसको राय रेखा नामक कर राज्य की आय का प्रमुख स्रोत था। शिष्ट नामक एक कर जो है राज्य की आय का प्रमुख स्रोत था, यह भी याद रखेंगे। केंद्रीय राजस्व विभाग को अठावने यानी कि अथवन या अस्थवन भी कहा जाता था। फिर बात आती है हम्पी के खंडहरों की। तो हम्पी के खंडहर वर्तमान उत्तरी कर्नाटक में अवस्थित हैं, जहां पर आपका विरूपाक्ष मंदिर स्थित है, ठीक है। और विजयनगर साम्राज्य की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व जो है हम्पी करता है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कितने रुपए की नोट पर हम्पी का चित्र बना हुआ है इंडियन करेंसी पर, ठीक है। कितने रुपए की नोट है जिस पर हम्पी का चित्र बना हुआ है। तो जो भी नोट वोट रखे हो आप लोग उसको देख लीजिए या सर्च करके, सर्च करके नहीं, नोट से सर्च करेंगे तो ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। डायरेक्टली गूगल से आंसर मांग मांग के जो है दिमाग कुंद हो चुका है। तो विजयनगर काल में बना विरूपाक्ष मंदिर यहीं पर अवस्थित है। हम्पी यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में भी सम्मिलित किया गया है। विट्ठल मंदिर हम्पी का निर्माण विजयनगर साम्राज्य के तुलुव वंश के महाप्रतापी राजा कृष्णदेव राय ने ही कराया था, ठीक है। तो ये भी पॉइंट मैंने आपको अपने नोट्स में बता ही दिया था। इस मंदिर में छप्पन तक्षित स्तंभ संगीत में स्वर निकालते हैं, यानी कि वहाँ पर अलग अलग जो है खंभे हैं जो कि अलग अलग साउंड निकालते हैं, ठीक है। तो एक बारी इसका भी वीडियो जा करके आप लोग यूट्यूब पर देख लीजिए, काफ़ी बेहतरीन है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के आज जो है इतनी ही बातें थी। विजयनगर कंप्लीट कर लिया हमने। हम दिल्ली सल्तनत जो है इसके प्रशासन के बारे में नेक्स्ट लेक्चर में जो है विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।